तो हाँ भाई करें शुरू। तो आज हमारे पास इतने फ़ोन हैं जिनको मैं एक्चुअली आपको लेने के लिए मना करने वाला हूँ, और मना करने वाला हूँ तो उसके पीछे सिंपल सा एक रीज़न होगा कि इससे बेहतर फ़ोन है मार्केट के अंदर, और ये कोई पुराने फ़ोन नहीं है, सारे के सारे बिल्कुल लेटेस्ट लॉन्च्ड फ़ोन है। तो यहाँ पर आज वीडियो पूरी देखना हो, जैसे घर वाले कहते हैं ना पैसा पेड़ पे थोड़ी उग रहा है, तो आपका भाई आपका पैसा बचाने वाला है घर वालों की बात सुन के। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना। टेन थाउजेंड लाइक्स का एम किया है, टू थाउजेंड कमेंट का आज टारगेट कंप्लीट कर दो कुछ भी करके। बाकी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना क्योंकि इससे आपको भी मजा आएगा और हमें भी मजा आएगा। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहला फोन जो मैंने रखा है यहाँ पर वो है वन प्लस की तरफ से oneplus nine. Literally OnePlus शायद खुद ही इस फोन को बेचना नहीं चाहता, और इसके पीछे रीजन सिंपल सा है, लाइक इस प्राइस रेंज के अंदर छोड़ो बीस हजार रुपए के अंदर भी ओ I S कैमरे में आजकल मिल रहा है, और यहाँ पर वन प्लस ने oneplus 9 के अंदर ओ I S नहीं दिया, साइड का फ्रेम प्लास्टिक का चिपका दिया है। और अगर मैं बात करूं वहीं पर oneplus 9r की, इस तक में आपको ओ I S देखने के लिए मिलता है एंड साइड फ्रेम मेटल का है। तो वन प्लस वाले आई थिंक खुद ही नहीं चाहते कि हम oneplus 9 को बाय करें। दूसरा रीजन ये है कि वहां पर जो आप पे करोगे सिर्फ वो हैजल ब्लैड की ब्रांडिंग के लिए पे करोगे, और यहाँ पर मैंने उसका कैमरा भी टेस्ट करके देखा था, अपने दोस्त से लिया था, मेरे को उतने अच्छा नहीं लगा जितना आप वहां पर पैसे दे रहे हो। उससे बढ़िया आप oneplus 9r बाय कर लो। अब काफी लोग कहेंगे कि भाई वहां पर प्रोसेसर 888 है, यहाँ पर 870 प्रोसेसर है, तो 888 और 870 को मैंने इस बार कंपेयर किया है। 888 ज्यादा हीट होता है 870 के कंपैरिजन में, दूसरा 870 ज्यादा कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देता है 888 के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर यह भी रीजन आ जाते हैं। और oneplus 9 बाय करने से नाइन आर लो या आईक्यू सीरीज लो, आपके पैसे बचेंगे, और इसीलिए मैंने भाई वो फोन नहीं कवर किया अपने चैनल पे और पैसे बचाए और उसे अच्छी जगह इन्वेस्ट किया। आप भी यार इन्वेस्ट इन्वेस्ट किया करो। देखो वैसे तो इन्वेस्टमेंट के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन एक काफी ज्यादा फेमस हो रहा है रिसेंटली, जितना भी यूट्यूबर्स का ग्रुप है हमारा उन सब ने इसके अंदर इन्वेस्ट किया है। यह है cryptocurrency. मतलब मेरे को पता है कुछ लोग इसे इलीगल समझते हैं, लेकिन ये इलीगल नहीं है, आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट लीगल है। जिस एप्लीकेशन के थ्रू मैंने इन्वेस्ट किया है उसका नाम है CoinDCX Go। काफी सिंपल एप्लीकेशन है एंड ये जो ऐप है ये CoinDCX की है, जो कि इंडिया की लार्जेस्ट एंड सेफेस्ट एक्सचेंज है। और इस ऐप के थ्रू ना भाई बहुत ज़्यादा ईजी है सेल और बाय करना cryptocurrency को। सिर्फ आपको अपने केवाईसी एंड बैंक अकाउंट को लिंक करना है इसके साथ। एंड बेस्ट पार्ट बताऊं कि सिर्फ आप हंड्रेड रुपीज़ को डिपॉजिट कर सकते हैं इसके अंदर एंड टेन रुपीज़ से भी cryptocurrency में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और इसका भी एक और बेस्ट पार्ट ये है कि आपको कोई भी चार्जेस नहीं देने हैं बाय और सेल के, तो ये कमाल की बना देता है इस एप्लीकेशन को। बाकी इसके अंदर आप ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कभी भी डिपॉजिट कर सकते हैं अमाउंट को, कभी भी विड्रॉ कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट के अंदर। जितना भी यूजर्स का फंड है वो भाई सेफ एंड इंश्योर्ड है बाय बिटगो। और इसके अंदर two factor authentication and withdrawal password जैसे सारे इनबिल्ट फीचर दिए गए हैं, जो कि इस एप्लीकेशन को और भी ज़्यादा सिक्योर बना देते हैं। बाकी आईएसओ द्वारा सर्टिफाइड है और ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो कर रहा है, जैसे कि केवाईसी वगैरह मैंने अभी आपको बताया था। एंड इसके अंदर काफ़ी इजीली आप cryptocurrency वगैरह को बाय कर सकते हैं, उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं एंड सिर्फ एक टैप के अंदर भी आप उसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपका फ्रेंड इंटरेस्टेड है, बहुत ज़्यादा सिंपल एप्लीकेशन है और सिक्योर भी है, तो अभी चेकआउट करिए डिस्क्रिप्शन को। तो ये हो गई पहले फ़ोन की बात और साथ साथ हमने इन्वेस्टमेंट की बात कर ली। अब बात करें यहाँ पर नेक्स्ट फोन की तरफ, तो इसका नाम है samsung a seventy लिटरली जब ये फ़ोन मेरे पास आया था, मेरे समझ नहीं आया कि ये फ़ोन क्यों लॉन्च किया है। यहाँ पर A52 और A72 में सेम स्पेसिफिकेशन देखने के लिए मिलती हैं। I know कि आप में से काफ़ी लोग कहेंगे कि वहाँ पर बड़ी बैटरी है तो वहाँ पर बड़ा डिस्प्ले साइज़ भी है, हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है, क्योंकि वहाँ पर बैटरी कंजप्शन ज़्यादा होगी तो इस वजह से वहाँ पर बैटरी ज़्यादा दी है। तो यहाँ पर ये है। बाकी यहाँ पर मैंने दोनों की डिस्प्ले चेक की है, सेम थी। यहाँ पर दोनों का मैंने पावर चेक किया है, दोनों के अंदर सेम थी। बट यहाँ पर बात करें कैमरास की, तो आप में से काफ़ी सारे लोगों को लग रहा होगा कि वहाँ पर ज़्यादा पैसे दे रहे हैं तो वहाँ पर कलर्स हो सकते हैं ज़्यादा अच्छे हों, लेकिन मैंने कंपेयर किया था, मेरे को A52 का जो स्किन टोन था वो स्लाइटली बेटर लगा A72 के कंपैरिजन में। बाकी दोनों के अंदर OIS था, तो मेरे समझ में ये नहीं आ रहा कि मैं दस हज़ार रुपये क्यों एक्स्ट्रा दूँ A72 को। तो यहाँ पर आप इस फोन को इग्नोर ही कर दीजिए, एंड अगर आपको सैमसंग की तरफ जाना है तो आप A52 को पिक कर लीजिए, आपके पैसे भी बचेंगे। तो यहाँ पर ये हो गई सेकंड फोन की बात। अब मूव करें यहाँ पर थर्ड फोन की तरफ, जिसकी मैं वीडियो अपने चैनल पर नहीं लाया था। तो ये है Oppo Reno 5 Pro। अब Oppo Reno 5 Pro मैंने पर्सनल एक्सपीरियंस के लिए बाय किया था, ऑफ कैमरा मैंने यूज़ किया है फोन एंड काफ़ी सही लगा मुझे। Oppo की तरफ से मैंने Reno सीरीज के और भी फोन चेक किए हैं, वहां पर मेरे को उनके कैमरास बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे थे। Reno 5 Pro का कैमरा अच्छा था, कोई ओवर एक्सपोज नहीं था, बहुत अच्छी तरीके से परफॉर्म कर रहा था, डिस्प्ले कमाल की थी, यहाँ पर बिल्ड कमाल की थी, इन एंड फील अच्छी थी, वहां पर पावर की बात करूँ वो भी अच्छी थी, साउंड भी अच्छी थी। लेकिन अगर मैं बात करूं वहां पर एक चीज़ की मुझे कमी लगी, जैसे मैं गांव गया था उस फोन को लेके, तो वहां पर नेटवर्क रिलेटेड कुछ इश्यूज थे, तो वो बहुत जल्दी बैटरी ड्रेन कर रहा था एंड काफ़ी ज़्यादा हीट भी हो रहा था, तो मेरे को उस चीज़ में थोड़ी सी दिक्कत लगी। लेकिन ऑल ओवर एक फ़ोन अच्छा था वो। अब मैं अच्छे फ़ोन के साथ उसे इग्नोर करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि भाई यहाँ पर अभी Oppo Reno 6 सीरीज़ आ रही है, तो आप उसका वेट करो। अभी 5 सीरीज़ थोड़ी कमज़ोर हो जाएगी उसके सामने एंड I think उसका प्राइस भी ड्रॉप हो जाएगा, तो ये चीज़ है। तो इस वजह से आपके भाई ने मना करा है Oppo Reno 5 Pro लेने से। अभी यहाँ पर मूव कर जाते हैं नेक्स्ट फोन की तरफ, तो ये काफी सारे लोगों का फेवरेट फोन हो सकता है, ये है Vivo V20। अभी Vivo V20 को मैं क्यों लेने से मना कर रहा हूँ, देखो Vivo V20 का प्राइस अराउंड 25,000 है, ऑफलाइन में आपको 21, 22 का देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो उसकी डिस्प्ले है वो उस प्राइस रेंज के अंदर अच्छी नहीं है। भले ही वहाँ पर एमोलेड पैनल मिलता है, मैंने अपनी पहली वीडियो जो V20 की दी थी उसमें क्लियरली मेंशन किया था कि भाई इस फोन को इग्नोर कर देना, रीजन है उसकी डिस्प्ले, उसके कैमरा। डिस्प्ले की जो कैलिब्रेशन है वो इतनी अच्छी नहीं है और उसके कैमराज की डायनेमिक रेंज अच्छी नहीं थी, डिटेल्स अच्छी नहीं थी। आप अल्ट्रा वाइड के कुछ शॉट्स देख सकते हैं, मेरे को पर्सनली बहुत बेकार लगा था वो। बट यहाँ पर Vivo V20 Pro का जो अल्ट्रा वाइड था उससे बहुत ज़्यादा इंप्रूव था, V21 का जो अल्ट्रा वाइड है वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव है उससे। तो यहाँ पर V20 को मैं सजेस्ट नहीं कर सकता डिस्प्ले कैमरा के मामले में, और यहाँ पर स्पीकर्स भी उसके इतने लाउड नहीं थे, तो अभी आप उसे इग्नोर कर दीजिए। और अगर आपको कैमरास के लिए फ़ोन चाहिए तो आप Redmi Note 10 Pro ले सकते हैं, सैमसंग की तरफ जाना है तो F62 ले सकते हैं, उसके कैमरास V20 से फार बेटर हैं, ये चीज़ आपका भाई आपको गारंटी दे सकता है। तो यहाँ पर Vivo V20 के अलावा भी एक और फोन है जिसको मैं लेने से मना करूंगा, वो है Samsung A32। Like मैंने वो वीडियो कवर की थी एंड लिटरली इतना हेट दिया तुम लोगों ने कि तूने ये फ़ोन कवर क्यों किया, मैं दो दिन तक वीडियो नहीं बना पाया था, इतना हेट मिला था मुझे। और मैं ये चीज़ आपसे आज इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं बोलना चाहता था काफ़ी दिन से।
एक्चुअली मैंने वो वीडियो इसलिए कवर की थी, अगर कोई मेरी वो वाली वीडियो देख के वो फ़ोन लेने जाए तो उसे पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पता हो। अगर उसके लिए वो नेगेटिव भाई ज़्यादा ही बड़ी चीज़ है तो शायद वो फ़ोन ना ले मेरी वीडियो देख के, तो मैंने इसलिए कवर की थी। लेकिन आप लोगों ने कहा कि कवर मत करना, तो कवर नहीं होंगे अब से ऐसे डिवाइस। बाकी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर उस फोन को क्यों ना लें। उसकी डिस्प्ले में जो 90 हर्ट्ज है वो इतना स्मूथ नहीं है, 60 हर्ट्ज पे चलाओगे जब भी थोड़ी बहुत जिटरिंग मिल रही थी। दूसरा वहाँ पर अगर मैं कैमरास की बात करूँ, सैमसंग के खुद के फ़ोन उस प्राइस रेंज के अंदर उससे बेटर कैमरा देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर उसके अंदर इतनी पावर नहीं है कि आप थोड़ी बहुत भी गेमिंग कर सकें, तो ये चीज़ें थी। तो इस वजह से मैं इस फ़ोन को इग्नोर करने के लिए बोलूँगा। और सैमसंग का आप दूसरा फ़ोन देख सकते हैं ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में, A fifty two, F sixty two ऐसे फ़ोन। अभी मूव कर जाते हैं नेक्स्ट फोन की तरफ। तो यहाँ पर ये फोन के बीच में बहुत कंफ्यूजन हुई थी, Redmi Note 10 Pro Max लिया जाए या Redmi Note 10 Pro लिया जाए। तो मैंने दोनों फोनों को साइड बाय साइड कंपेयर किया था एंड डिजाइन में जो सिर्फ डिफरेंस था वो था रिंग का। प्रो मैक्स में आपको भाई सिल्वर रिंग मिलती है एंड प्रो के अंदर आपको ब्लैक रिंग मिलती है। बाकी डिजाइन इन हैंड फील एक नंबर है, खतरनाक। और यहाँ पर डिस्प्ले भी सेम थी, पावर भी सेम थी, साउंड भी सेम थी, सारी चीज़ें सेम थी। लेकिन जिस चीज़ के लिए एक्स्ट्रा पे किया जा रहा था प्रो मैक्स के अंदर वो है 108 मेगापिक्सल का कैमरा। तो यहाँ पर उस चीज़ में गड़बड़ी हो गई। मैंने जब कंपेयर किया था मेरे को लगा था, मैं आपसे काफ़ी बार बोलता भी हूँ कि आईएसपी पर जाया करो, कैमरा सेंसर पर मत जाओगे, 64 है, 48 है, 108 है। बट यहाँ पर मेरे को लगा था कि दोनों की आईएसपी तो सेम है, तो शायद 108 मेगापिक्सल बेटर परफॉर्म करे। तो जब मैंने कंपेयर किया 64 एंड 108 मेगापिक्सल को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं skin tone dynamic range far better थी प्रो की प्रो मैक्स के कंपैरिजन में। तो मैं प्रो मैक्स को लेने से आपको मना कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर आपको पैसे भी बचेंगे अगर आप प्रो बाय करते हैं और आप उन्हें इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। Link in the description bro. और वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कर देना। तो यहाँ पर जो नेक्स्ट फोन है जिसको मैं लेने से मना करने वाला हूँ ये है Poco X3। Poco X3 के अंदर इतने बग डाल दिए हैं कि अब जो यूजर्स हैं उसके वो खुद परेशान है उससे। और यहाँ पर जैसे पोको X2 के अंदर आईपीएस पैनल दिया था, वैसा आईपीएस पैनल नहीं है पोको X3 के अंदर। बाकी यहाँ पर मैं उसका अल्टरनेट बताऊं तो आप Poco X3 Pro buy कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं तो आपके लिए best phone है वो। बट हाँ, अगर आप एक घंटे के ऊपर गेमिंग कर लेते हैं तो उसका टेम्परेचर 50 डिग्री प्लस चला जाता है, जिससे आपकी फिंगर्स बिल्कुल बर्न होने लग जाएंगी। तो यहाँ पर ये भी चीज़ हमें ध्यान रखनी है। बट उसके कैमरा ज़्यादा अच्छे हैं वहाँ पर और साउंड भी आपको थोड़ी लाउड देखने के लिए मिलेगी, बट फ़ोन थोड़ा सा वाइब्रेट होता है बैक से, तो हमें ये भी चीज़ें ध्यान रखनी है। तो पोको X3 छोड़ो एंड पोको X3 Pro अपनाओ। अभी मूव कर जाते हैं यहाँ पर लास्ट फोन्स की तरफ। तो ये कुछ तगड़े तगड़े फोन हैं। यहाँ पर पहला फोन है Oppo A53s 5G। इस फोन को बिल्कुल इग्नोर कर दीजिए क्योंकि एच डी प्लस पैनल देखने के लिए मिल रहा है, वो भी आईपीएस के साथ इस प्राइस रेंज के अंदर, तो इसे भी साइड कर देते हैं। बाकी यहाँ पर हमारे पास दो फोन और हैं कि एक है हमारे पास Realme 8 and Realme 8 5G। Realme 8 और Realme 8 5G में जो मैं बताऊं इन हैंड फील तो दोनों की ऑलमोस्ट बराबर है, लेकिन मेरे को डिजाइन पर्सनली Realme 8 का स्लाइटली बेटर लगा। अब हो सकता है कलर की वजह से अच्छा ना लगा हो मुझे Realme 8 5G का। बाकी आपको Realme 8 5G के अंदर आईपीएस पैनल मिलता है 120 हर्ट्ज के साथ एंड Realme 8 के अंदर मिलता है AMOLED पैनल 60 हर्ट्ज के साथ। तो यहाँ पर पैनल की बात करूँ या बात करूँ यहाँ पर मैं कैमरास की, वो Realme 8 के ज़्यादा अच्छे हैं Realme 8 5G के कंपैरिजन में, तो आप Realme 8 की तरफ जाइए। वरना मैं ये कहूँगा कि दो हज़ार रुपये और डाल के Redmi Note 10 Pro buy कर लीजिए, वो आपको बेटर चीज़ें दे रहा है।
लाइक वहाँ पर डिस्प्ले की बात करूँ, कैमरास की बात करूँ, बहुत कमाल के देखने के लिए मिलेंगे इन फोन के कंपैरिजन में। तो यही था आज की इस वीडियो के अंदर, मैंने शायद सात फ़ोन आपको लेने से मना किया है और बहुत से सजेस्ट भी किए हैं। तो अल्टरनेट के साथ आपके भाई ने वीडियो बनाई है, तो अब वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर देना एंड टेन थाउजेंड लाइक्स का एम किया है। बाकी चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरे दोस्त। तो मिलते हैं जल्द एक कूल और एक्साइटिंग वीडियो में, तो जब तक के लिए जॉन मैं guys to watch your heart फिर stay with HFV Unbox guys, bye.